हेलो बच्चों, आप सबको नमस्कार, जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा छः गणित रहेगा विषय और प्रश्नावली पाँच दशमलव पाँच करेंगे। तो इस प्रश्नावली को कराने से पहले मैं आपको बता दूँ, जो इस प्रश्नावली में हम यूज करेंगे तो वो बातें क्या हैं। तो सबसे पहले आपके पास आपको पता होनी चाहिए लंब समद्विभाजक रेखाएं क्या होती हैं। तो लंब समद्विभाजक रेखाएं या इंग्लिश में इनको बोलते हैं हम परपेंडिकुलर लाइंस। तो लंब समद्विभाजक रेखाएं या लंब रेखाएं क्या होंगी, जैसे आपके पास ये ए बी रेखा है, ए से बी रेखाखंड है आपके पास, और ये लाइन एल इसको ऐसे काट रही है बिंदु ओ पे, ठीक है। अब ये बिंदु ओ पे एल जो है यदि ए बी के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है, 90 डिग्री का एंगल बनाती है, तो हम कहेंगे ए बी और एल जो रेखा है वो एक दूसरे को लंब है, यानी एक दूसरे के ऊपर लंब हैं, ठीक है। और यदि ये एल ए बी को दो बराबर भागों में बांट देती है, यानी ओ ए और ओ बी बराबर है, तो हम इसे कहेंगे कि जो एल है वो ए बी की लंब समद्विभाजक है। यानी जो एल रेखा है यदि वो इसके साथ 90 डिग्री का कोण भी बनाए और इसको ए बी को दो बराबर भागों में बांट भी दे, तो ये दोनों रेखाएं लंब समद्विभाजक रेखाएं कहलाती हैं, ठीक है। तो इसी बात का यूज करेंगे हम। तो आपके पास क्वेश्चन है जैसे एक, तो पहला क्वेश्चन है जो इसमें आपके पास पूछ रहे हैं ये कि, तो इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन लंब रेखाओं के उदाहरण हैं। तो लंब रेखाओं के जैसे ए पार्ट है, मेज के ऊपरी सिरे की आसन्न भुजाएं। तो मेज का जो ऊपरी सिरा होता है वो इस तरह से होता है आपके पास, मेज का जो ऊपरी सिरा होता है ना, जैसे ये ऐसे होता है। तो ये जैसे आपके पास मेज है, तो मेज की ये और ये, ये दोनों आसन भुजाएं हैं, ये एक दूसरे के ऊपर 90 डिग्री का कोण बनाती है, तो ये आसन भुजाएं जो हैं लंब रेखाओं के उदाहरण हो सकते हैं, तो ये हाँ आ जाएगा। फिर बी में है रेल पथ की पटरियाँ। जो रेल पथ की पटरियाँ होती हैं तो उसमें आपके पास रेलवे लाइन इस तरह से होती है बिछी हुई, तो ये एक दूसरे के ऊपर लंब समद्विभाजक या लंब रेखाएं नहीं होंगी, ये समांतर रेखाएं होती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है आपके पास सी भाग।
एल अक्षर बनाने वाला रेखाखंड, तो एल जो अक्षर होता है वो ऐसे होता है, तो ये एक दूसरे के ऊपर लंब बनाती हैं, 90 डिग्री का कोण बनाती हैं, तो इसलिए हाँ आ जाएगा इसका आंसर सी का। डी में है वी अक्षर, वी देखो ऐसे बन रहा है, तो इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का कोण नहीं है, इसलिए ये नहीं आएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन ऐसे ही करना है आपने, तो ये इसके आंसर हैं। अब हम सेकंड क्वेश्चन करेंगे। अब आगे है क्वेश्चन नंबर दो। तो दो में पढ़िए आप, मान लीजिए रेखाखंड पी क्यू एक्स वाई पर लंब है, तो रेखाखंड पी क्यू मैंने ये ले लिया है और ये एक्स वाई पर लंब है, यानी एक्स वाई रेखा और पी क्यू दोनों के बीच में एक दूसरे के ऊपर लंब है ये, और ये बिंदु ए पर काट रहे हैं। मान लीजिए परस्पर बिंदु ए पर मिलते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक है, तो कोण पी ए वाई की माप क्या होगी? तो कोण बनेगा ये पी ए वाई, तो इस कोण पी ए वाई का माप कितना होगा ये, तो ये कोण जो बनेगा वो बनेगा 90 डिग्री का। कितने डिग्री? 90 डिग्री या 90 डिग्री का कोण होगा, क्योंकि ये एक दूसरे के ऊपर लंब समधि लंब है, लंब होती हैं जब दो रेखाएँ, तो उनके बीच का कोण जो होता है 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है। ठीक है बच्चों, अब हम तीसरा क्वेश्चन करेंगे। तो आगे है आपके पास क्वेश्चन नंबर तीन। आपके ज्यामिति बॉक्स में दो सेट स्क्वायर होते हैं, उनके कोणों पर बने कोणों के माप क्या हैं? क्या उनमें कोई ऐसा माप है जो दोनों में उभयनिष्ठ हो? तो जो सेट स्क्वायर होते हैं, जो ज्योमेट्री बॉक्स में आपके पास ट्रायंगल्स त्रिभुजें होती हैं, त्रिभुजाकार जो स्केल होते हैं, उनमें एक एक कोने पे 90 डिग्री का कोण होता है दोनों में। तो जो दोनों में उभयनिष्ठ कोण होता है वो होता है, तो जो दोनों में उभयनिष्ठ कोण होता है वो 90 डिग्री का कोण होता है। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा 90 डिग्री। ठीक है, अब हम चौथा क्वेश्चन करते हैं, फोर्थ क्वेश्चन। तो इसमें देखिए, आकृति को ध्यान से देखिए, इसमें जो आपके पास ये रेखा है एक, इसके ऊपर A B C D E F G H तक लिखा हुआ है, एल रेखा है, ठीक है, एल रेखा है ये, और इस तरह से आपके पास जो है पी ई रेखा है या एम रेखा है, जो एक दूसरे के ऊपर लंब है। तो क्वेश्चन एक ए है, क्या सी ई और ई जी बराबर हैं? तो सी ई जो सी ई है वो तीन चार पाँच यानी तीन से पाँच तक है सी ई, और ई जी ई जी कहाँ तक है? ई पाँच से लेकर सात तक, यानी दोनों तरफ दो दो हैं तो ये दोनों बराबर हैं, तो सी ई बराबर ई जी, इसका उत्तर हाँ आ जाएगा। फिर बी पार्ट में है, क्या पी ई रेखाखंड सी जी को समद्विभाजित करता है? क्या पी ई पी ई रेखाखंड का मतलब जो इस तरह की लाइन है, ठीक है, वो इसको यानी पी ई को, पी ई सी जी जो सी है तीन पे है और जी जो सात पे है, और ये ई पी ई रेखा जो है वो पाँच पे है, तो ये इसको समद्विभाजित करता है, तो इसका उत्तर हाँ आ जाएगा। ऐसे ही जो सी पार्ट है उसका आंसर आप लिखोगे, कोई दो रेखाखंडों के नाम लिखिए जो पी ई लंब समद्विभाजित करते हैं, तो ये दो रेखाखंड आप डी एफ लिख दोगे और सी जी लिख दोगे, डी एफ सी जी, ठीक है। डी एफ डी एफ को पी ई समद्विभाजित करता है और सी जी को भी समद्विभाजित करता है। फिर आपके पास डी पार्ट है, डी पार्ट में सत्य और असत्य बताने हैं आपने, तो डी पार्ट में सत्य और असत्य देखो क्या आएंगे। तो इसमें देखिए ए सी बड़ा है F G, A C F G से बड़ा है तो ये सत्य है, ठीक है। जैसे ही आप ऊपर चित्र में देखोगे ए सी जो है एफ जी से, ए सी जो है एफ जी से बड़ा है, ये सही आएगा। दूसरे में सी डी और जी एच दोनों बराबर हैं, चित्र में देखिए ऊपर, ये भी सत्य है। और बी सी ई एच से छोटा है, ये भी सत्य है, ठीक है बच्चों। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है, तो ये एक्सरसाइज आपने कर लेनी है। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। ओके, थैंक यू, जय हिंद।